इंग्लिश में अगर हम बात करेंगे, अगेन सर वोकैबुलरी करना जरूरी है। भाई साहब अगेन मैं कह रहा हूँ, स्नैप के टाइम पे मैंने कहा था वोकैबुलरी पे ज़्यादा ध्यान मत देना। गाइस सच बताओ यार, कैसे कर लेते हो, कैसे हजार वर्ड्स तुम रट्टा मार के ध्यान में रख पाते हो? जस्ट थिंक अबाउट इट। मैं काफ़ी लॉजिकल लेवल पे बात करता हूँ। I know what I tell you, आपको बहुत सारे ना MENTORS कहेंगे वो क्या आप रीड करो, वो क्या आप रीड करो, रट्टा मारो, रट्टा मारो। भाई साहब कौन सी दुनिया में रह रहे हो, रट्टा कैसे मारे हो? इधर 20 वर्ड अगर मैं, यार I am a vernacular guy, I tell you the reality. भले मैं वर्बल का फैकल्टी और मैंने वर्बल का भी फोड़ा है, बट जहाँ पे वोकैबुलरी की बात आती है ना, ट्रस्ट मी हालत तंग हो जाती है। बिकॉज यार तुमने 20 वर्ड रात में पढ़े, तुम सुबह उठे वो 20 के 20 गायब हो गए। चलो मेहनत करके थोड़ा सा एफर्ट्स मार के अगली दिन शाम तक 20 वर्ड्स तुमने याद कर लिए, पर 3-4 दिन के बाद वो 20 के 20 पूरे खत्म। सुना मराठी में ना एक कहावत है, इट्स अ फनी कहावत बाय द वे, पुढचं पाठ मागचं सपाट। <laughs> मतलब आगे का जितना भी हम करते हैं सब याद आता है और पीछे का पूरा लेवल अप हो जाता है, पूरा निकल चले जाता है, राइट। सो वोकैबुलरी पे ध्यान मत देना भाई और बहनों, सुन लो ये मेरी बात। मैंने स्नैप में कहा था बच्चे लगे पड़े हैं वर्ड पावर मेड इजी और ये एंड वो एंड वो, घंटा कुछ काम आया नहीं ना, नहीं आएगा काम। तुम मत सुनो मेरी बात, तुम मत सुनो, नुकसान करोगे अपना। And I don't even charge for these sessions. I, the only thing I like, I ask for is like and comments. सुन लो ये बात, वोकैबुलरी पे ध्यान मत देना। Your best friend should be grammar. Good life. Grammar should something you should do. Idioms and phrases में भी ज़्यादा मत करना। ग्रामर करोगे फ्लिप ब्लैंक्स हो जाएगा, ग्रामर में तुम्हारा सेंटेंस करेक्शन हो जाएगा, ग्रामर में काफ़ी सारी सारी चीज़ें हो जाएगी। And then reading comprehension, reading comprehension की स्ट्रैटेजीज मैं आपके साथ शेयर करूंगा, उसका कोई टेंशन मत लेना, ठीक है।